ॐ यतो यतः समीहसे ततो नो अभयं कुरु, शं नः कुरु प्रजाभ्यः, अभयं नः पशुभ्यः। प्रियविद्यार्थिनः, नमो नमः। राष्ट्रीय मुक्तविद्यालयी शिक्षा संस्थानं नोएडा उत्तरप्रदेशस्य सभागारे भवतां समेषां स्वागतं व्याहरामि। उच्चतरमाध्यमिककक्षायाः पाठ्यक्रमस्य अन्तर्गते संस्कृतसाहित्यं नामके प्रभागे एकादशमः पाठः अस्माभिः अद्य विचार्यते। अस्मिन् पाठे शिवराजविजयस्थः यवनदुराचारः अस्माभिः चर्च्यते। विगतपाठे अस्माभिः दृष्टं यत् कथं योगिराज संवादमुखेन योगस्य माहात्म्यं तत्र विवर्णितम् अस्ति। योगस्य माहात्म्यविषये तत्र योगिराजेन उक्तमस्ति यत् कालस्य वेगः अस्माभिः न जायते यदा वयं योगम् आचरामः। जीवने योगं यदि वयं धारयामः चेत् सर्वाः सिद्धिः अस्माभिर्भविष्यति इति तत्र विचार्यते। अस्मिन् पाठे यवनानां दुराचारः इति विषयम् अधिकृत्य सर्वं प्रतिपादितम् अस्ति। तर्हि पश्यामस्तावत् अग्रे यवनानां दुराचारः। तत्र आदौ मूलपाठं पश्यामः। तत् संश्रुत्य भारतवर्षीयदशा संस्मरण संजात शोको हृदयस्थ प्रसाद संभारोद्गीरण श्रमेण एव अतिमन्थरेण स्वरेण मास्म धर्म ध्वंसन घोषणैर्योगिराजस्य धैर्यम् अवधीरय इति कंठं रुन्धतो वाष्पान् अविगणय्य नेत्रे प्रमृज्य उष्णं निःश्वस्य कातराभ्यामिव नयनाभ्यां परितोऽवलोक्य ब्रह्मचारी गुरुः प्रवक्तुमारभत। योगीराज के द्वारा जब ब्रह्मचारी गुरु से निवेदन किया गया कि वर्तमान काल में भारत की दशा क्या है, दिशा क्या है, वर्तमान अवस्था क्या है, मैं जानना चाहता हूँ, तब योगीराज के द्वारा इस प्रकार निवेदित करने पर ब्रह्मचारी गुरु कहते हैं, उसी प्रसंग को यहाँ दोहराया गया है। तत्संश्रुत्य अर्थात वह सुन करके भारतवर्षीय दशा संस्मरण संजात शोको, भारतवर्ष की दशा के संस्मरण से संजात यानी समुत्पन्न शोक हृदय वाले, हृदयस्थ प्रसाद संभार, हृदयस्थ यानी हृदय में स्थित प्रसाद अर्थात प्रसन्नता, उस हृदय में स्थित प्रसाद रूपी संभार यानी उस समुदाय के उद्गिरण में उसे बाहर निकालने के श्रम से अतिमंथरेण अर्थात उसे पृथक करना और फिर भारतवर्षीय दशा रूपी शोक को प्रकट करना है। इसीलिए अतिमंथरेण अतीव शिथिल स्वर से मास्म धर्म ध्वंसन घोषणैर योगिराजस्य धैर्यम अवधीरया। वह मन ही मन सोचते हैं कि धर्म ध्वंसन घोषणी, वर्तमान परिस्थिति जो कि धर्म की ध्वंसना अर्थात धर्म के नाश रूपी जो स्वरूप है इस समय, उस स्वरूप को घोषणाओं के माध्यम से यानी अपनी वाणी के माध्यम से योगिराज से धैर्यम अवधिरय, उन घोषणाओं के माध्यम से उसे प्रस्तुत करके योगिराज के धैर्य को मत विचलित करो, ऐसा मन में विचार करते हैं ब्रह्मचारी गुरु। इति कंठम रुंधतः वाष्पम अविगणय्य। इस प्रकार जब वो मन में विचार कर रहे हैं उस समय उनका कंठम रुंधतः, उनका कंठ रूंधा जा रहा है। वाष्पम अविगणय्य, नेत्रों से वाष्प यानी अश्रु, अश्रुओं की धारा को अविगणय्य, उसे न गिनते हुए, उनकी ओर न ध्यान देते हुए, नेत्रे प्रमृज्य, दोनों ही आँखों को पोंछ करके, उष्णम निशस्य, दीर्घ निश्वास लेकर, गर्म आहे लेकर के, कातराभ्याम इव नयनाभ्याम, बड़े ही कातर भाव से, दीन भाव से अपने आँखों में उन भावों को प्रकट करते हुए, परितः अवलोक्य, चारों ओर देख करके, ब्रह्मचारी गुरु, उन ब्रह्मचारियों के गुरु ने प्रवक्तुमारभत, बोलना प्रारंभ किया। इससे पहले आप देख चुके हैं कि योगीराज के द्वारा अपनी संपूर्ण जो उनका वृत्तांत था उसे प्रकट किया कि कैसे उन्होंने राजा विक्रमादित्य के समय से योग अवस्था को प्राप्त करके अद्यावधि पर्यंत वह योग अवस्था में थे और अचानक से इस समय वह अपने योग से समाधि को छोड़कर जब नीचे आते हैं तो वो देखते हैं कि भारत की दुर्दशा से उन्हें प्रतीत होती है। उस यवन युवक के द्वारा जब उस लघु बालिका का अपहरण किया जाता है, उस घटना से योगीराज का हृदय और भी द्रवित हो उठता है और वे जानना चाहते हैं कि वर्तमान में भारत की अवस्था क्या है। इस संपूर्ण व्यवस्था को ब्रह्मचारी गुरु तो जानते ही है, अतः वे जब इस व्यवस्था को बताना चाहते हैं, इस संपूर्ण परिवेश को प्रकट करना चाहते हैं, तो उनका मन जो है अंदर से दुखी हो जाता है, उनका कंठ रूंध जाता है, उनके नेत्रों से अश्रुधारा प्रवाहित होती है। दीर्घ निश्वास लेकर अपने नयनों के माध्यम से ही वे संपूर्ण कथा व्यथा को प्रकट करते हुए इस प्रकार कहना प्रारंभ करते हैं। आइए इस मूल पाठ में आए हुए कुछ विशेष टिप्पणियों को हम समझते हैं।
सर्वप्रथम यहाँ पर संश्रुत्य शब्द आया था जिसका अर्थ था सुन करके। सम उपसर्ग पूर्वकात् श्रुश्रवणे इत्यस्मात् धातोः समान कर्तृकयोः पूर्वकाले इत्यनेन क्त्वा प्रत्ययः विधीयते। तदनु समासे अनयपूर्वे क्तोलब् इति सूत्रेण तत्र क्त्वास्थाने ल्यप् प्रत्यये कृते संश्रुत्य इति शब्दः सिद्ध्यते। तदनु भारतवर्षीय दशा संस्मरण संजात शोकः, तत्र वयं पश्यामः भारतवर्षस्य इति विग्रहे छ प्रत्यये कृते भारतवर्षीय इति पदं निष्पद्यते। भारतवर्षीया च असौ दशा चेति भारतवर्षीय दशा कर्मधारयः अत्र वर्तते। यतोहि विशेषण विशेष्ये कर्मधारय समासः भवति, तत्र कर्मधारय समासः तत्र विधीयते। तस्याः भारतवर्षीयदशायाः संस्मरणं भारतवर्षीयदशा संस्मरणम्, अत्र षष्ठी तत्पुरुषः समासः। तेन भारतवर्षीयदशा संस्मरणेन संजातः समुत्पन्नः इत्यर्थः भारतवर्षीयदशा संस्मरण संजातः, तृतीया तत्पुरुषः अत्र समासः वर्तते। भारतवर्षीय दशा संस्मरण संजातः शोकः यस्य स भारतवर्षीय दशा संस्मरण संजात शोकः। अन्ते च बहुव्रीहि समासः। पूर्वे ये समासाः सन्ति ते गर्भे सन्ति, अन्ते च बहुव्रीहि समासः। हृदयस्थः हृदये तिष्ठतीति विग्रहे हृदय उपपदात् स्था धातोः क प्रत्यये कृते हृदयस्थः इति पदसिद्धिः। अत्र उपपद तत्पुरुषः वर्तते। हृदयस्थ प्रसाद संभारोद्गीरण श्रमेण, प्रसादस्य संभारः प्रसाद संभारः, हृदयस्थः यः प्रसाद संभारः हृदय प्रसाद संभारः। अत्र वयं पश्यामः यथा सर्वत्र प्रसादस्य संभारः इत्यत्र षष्ठी तत्पुरुषः, पुनः हृदयस्थः यः प्रसाद संभारः इत्यत्र बहुव्रीहि समासः। तस्य हृदयस्थ प्रसाद संभारस्य उद्गीरणं पुनः अत्र षष्ठी तत्पुरुषः। तत्र हृदयस्थ प्रसाद संभार उद्गीरणे यः श्रमः, हृदयस्थ प्रसाद संभारोद्गीरण श्रमः इत्यत्र पुनः बहुव्रीहि समासः, तेन हृदयस्थ प्रसाद संभारोद्गीरण श्रमेण। एवं प्रकारेण अत्र वयं समासविधिः द्रष्टुं शक्नुमः। अथ, अथ च व्याकरणस्य यानि अङ्गानि अत्र प्रयुक्तानि तानि सर्वाणि वयं द्रष्टुं शक्नुमः। अग्रे चलामः। अग्रे वर्तते धर्मध्वंसनघोषणैः। धर्मस्य ध्वंसनं, ध्वंसनं नाम नाशं, धर्मस्य ध्वंसनं धर्मध्वंसनं षष्ठी तत्पुरुषः, तस्य घोषणं धर्मध्वंसनघोषणं, तैः धर्मध्वंसनघोषणी, पुनः षष्ठी तत्पुरुषः समासः वर्तते। अवधीरय, अवधीरय विचलित न करे। अव उपसर्ग पूर्वक ध्रिधारणे इत्यस्मात् धातोः लोटी मध्यम पुरुषैकवचने इदं रूपं सिद्ध्यते। अविगणय्य वि उपसर्ग पूर्वकात् गणधातोः णिच् प्रत्यये कृते तदनु ल्यप् प्रत्यये कृते विगणय्य इति शब्दः सिद्ध्यते। तदनु न विगणय्य अविगणय्य न तत्पुरुषः अर्थात नहीं गिन करके, उन आंसुओं की परवाह नहीं करके। प्रमृज्य प्र उपसर्ग पूर्वक मृज धातोः ल्यपि प्रत्यय कृते प्रमृज्य इति शब्दः सिद्ध्यते। अवलोक्य अव उपसर्ग पूर्वात् लोकृदर्शने इत्यस्मात् धातोः पुनः ल्यप् प्रत्ययः। प्रवक्तुम् इत्यत्रापि प्र उपसर्गपूर्वकात् वच परिभाषणे धातोः तुमुन् प्रत्ययः। आरभत आ उपसर्गपूर्वकात् रब धातोः लङि प्रथम पुरुषैकवचने आरभत इति रूपसिद्धिः। आरभत आरभताम् आरभन्त इति तत्र वयं रूपं पश्यामः। अग्रे चलामः, अग्रे पश्यामः मूलपाठं। भगवन्, तदा ब्रह्मचारी गुरुः वदति, भगवन् दम्भोली घटिता इयं रसना या दारुण दानवो दन्तो दीर्णैर्न दीर्यते लोहसारमयं हृदयं तत्संस्मृत्य यावनान् परसहस्रान् दुराचारान् शतधा न भिद्यते भस्मसाच्च न भवति। धिग् अस्मान् ये अद्यापि जीवामः श्वसीमः विचरामः आत्मनः आर्यवंशश्चाभिमन्यामहे। अर्थात ब्रह्मचारी गुरु कहते हैं कि योगिराज आप सुनिए, भगवान श्रेष्ठ पुरुषों के लिए, अपने से उदात्त पुरुषों के लिए यह संबोधन होता है भगवान शब्द। हम प्रायशः साहित्य में देखते हैं अपने से जो अग्रज है, हमसे जो बड़े हैं, समाज में सम्मानीय पदों पर हैं, उन सभी के लिए हम भगवान शब्द का संबोधन कर सकते हैं। दम्भोली घटिता इयं रसना, यह जो रसना है, यह जो जिह्वा है मेरी, यह दम्भोली घटिता अर्थात वज्र से बनी हुई है, क्योंकि या दारुण दानवो दंतो दीर्णैर्न दीयते। दारुण अर्थात भयंकर, दानव राक्षसों के, उदंत अर्थात कथानकों से, उदीरणी उन कथानकों के कहने से, दारुण अर्थात भयंकर राक्षसों की कथाओं के कथन से, वाचन से भी यह न दीर्यते, यह फट नहीं जाती, यह टूट नहीं जाती, यह कट नहीं जाती। इसलिए कवि ये कह रहा है कि ब्रह्मचारी गुरु की रसना दम्भोली घटिता अर्थात वज्र से निर्मित है। लोहसारमयम हृदयम, यह जो हृदय है मेरा, ब्रह्मचारी गुरु कहते हैं कि यह जो मेरा हृदय है यह लोहसारमयम अर्थात लोहे से बना हुआ है। यत संस्मृत्य, जो कि याद करके, यावनान परसहस्रान दुराचारान, यवनों के परसहस्र अर्थात हजारों दुराचारों को स्मरण करके भी, याद करके भी शतधा न भिद्यते, सौ प्रकार से याद करने पर भी यह जो मेरा हृदय है यह नहीं टूट रहा है, यह छिन्न भिन्न नहीं हो रहा है। अर्थात वह यह कहना चाहता है कि इतने दुखों के बाद भी हम अगर आज तक जीवित है, हमारा हृदय काम कर रहा है, तो निश्चित ही वह लोहे का बना हुआ है। भस्मसाच्च न भवति, अर्थात हम भस्म नहीं हो रहे हैं, राख नहीं हो रहे हैं कि इतने यवनों के दुराचारों को हम स्मरण कर रहे हैं, पुनः उस समय भी हम जीवित हैं, फिर भी हम उन यवनों के दुराचारों का प्रतिग्रह नहीं कर पा रहे, उन्हें मिटा नहीं पा रहे। इसलिए हम ये मान रहे हैं कि हम स्वयं लोहसार है, अर्थात लोहे के बने हुए और अभी तक भस्म नहीं हुए हैं। धिग असमान, हमें धिक्कार है, ये अद्यापि जीवामः, जो आज भी जी रहे हैं, श्वसीमः प्राण धारण कर रहे हैं, श्वास ले रहे हैं, विचरामा और परिभ्रमण कर रहे हैं, इधर उधर घूम रहे हैं। आत्मनः आर्यवंशश्च अभिमन्यामहे, और स्वयं को आर्यवंशीय मानते हैं, श्रेष्ठ मानते हैं। हमें धिक्कार है कि यवनों के द्वारा इस भारत भूमि पर जिस तरह से पदाक्रांत इस भारत भूमि को किया जा रहा है, तथापि हमारा मन अभी भी शोक द्रवित नहीं हो रहा है, उनके क्रोध से ज्वालाओं से फट नहीं रहा है। इसका अर्थ निश्चित ही हम लोहे से बने हुए हैं। यह कवि अपने ब्रह्मचारी गुरु के मुख से यह कहना चाह रहा है कि निश्चित ही उस समय की प्रजा, कवि यह कहना चाह रहा है कि जिस देश पर अन्य जनों के द्वारा, अन्य शासकों के द्वारा इतना अधिक अत्याचार, इतना अधिक दुराचार किया जाता हो और फिर भी वहाँ की जनता में आक्रोश न हो, तो निश्चित ही वह जनता मृत प्राय है। इसी अभिप्राय को यहाँ कवि कहना चाह रहा है। आइए हम कुछ मूल पाठ से इतर अतिरिक्त व्याकरण के विशेष संदर्भों को समझते हैं। यह प्रथम पद था दम्बोली घटिता, दम्भोलिना घटिता, दम्भोली घटिता। यह तृतीया तत्पुरुष समास है। दारुण दानव उदंत उदीरणैः, चार शब्द है यहाँ पे, दारुण दानव उदंत और उदीरण। दारुणाश्च अमी दानवाः दारुण दानवाः, यहाँ पुनः विशेषण विशेष्य भाव से कर्मधारय हुआ है। दारुण दानवानाम उदंतः दारुण दानवोदंतः या षष्ठी तत्पुरुष। दारुण दानवोदंतस्य उदीरणानि दारुण दानवोन्तदीरणानि तैः दारुण दानवोदंतोदीरणैः, यहाँ पुनः षष्ठी तत्पुरुष हुआ है। भस्मसात, भस्म शब्द का अर्थ है राख, और भस्म पदार्थ विभाषा साति ने इस सूत्र से साति प्रत्यय होकर के भस्मसात यह शब्द हुआ है, अर्थात भस्म के समान, राख के समान। दीर्यते में यह द्रिविदारणे धातु से भाव कर्म के अर्थ में यक प्रत्यय हुआ है, पुनः लट लकार में प्रथम पुरुष एक वचन में यह दीर्यते रूप सिद्धि होती है। धिग असमान, धिग इस अव्यय के योग में, धिग इस अव्यय के योग में हम देखते हैं कि द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। शास्त्र में नियम है उभय सर्वतसो कार्य धिगु पर्यादिषु त्रिषु। इन अनेक प्रकार के जो शब्द वहाँ परिगणित हैं उन सब के साथ द्वितीय विभक्ति का प्रयोग होता है। यह उपपद विभक्ति है। कारक विभक्ति से इतर उपपद विभक्ति होती है। विभक्तियाँ दो प्रकार की परिगणित है, उपपद और कारक। जो क्रिया से अन्वित होते हैं उनके योग में जो विभक्ति होती है वह कारक होती है, और जो शब्द के साहचर्यवशात विभक्ति होती है वह उपपद विभक्ति कहलाती है। संस्मृत्य, सम उपसर्ग पूर्वक स्मृ धातु से ल्यप प्रत्यय करने पर संस्मृत्य शब्द बनता है। रसना शब्द भी यहाँ प्रयोग हुआ था। रसना का अर्थ था जिह्वा। अमरकोश में इसके अनेक पर्यायवाची शब्दों का उल्लेख है, जैसे रसज्जा, रसना, जिह्वा इत्यादि। आइए आगे चलते हैं। मूल पाठम संप्रति पश्यामः। उपक्रमम् अमुम आकर्ण्य अवलोक्य च मुनेर्विमनायमानं हरिद्राद्रवक्षालितमिव वदनं निपतद्वारबिन्दुनि नयने अंचितरोमकञ्चुकं शरीरं कंपमानमधरं भज्यमानं च स्वरम् अवागच्छत्। सकल अनर्थमयः, सकल वंचनामयः, सकल पापमयः, सकल उपद्रवमयश्च अयं वृत्तान्तः इति। अत एव तत् स्मरणमात्रेणापि विद्यत एष हृदये तन्नाहमेनं निरर्थकं जिग्लापयिष्यामि न वा चिखेदयिष्यामि इति च विचिन्त्य। आइए मूल पाठ के अर्थ को हम समझते हैं। उपक्रमम अमुम आकर्ण, इस संपूर्ण उपक्रम को सुन करके, अवलोक्य च और देख करके, क्या मुनेर विमनायमानम, मुनि का जो ब्रह्मचारी गुरु है उनके लिए यहाँ मुनि शब्द प्रयोग है। वे कहते हैं कि अवलोक्य च मुनेर विमनायमानम हरिद्रा द्रवक्षालितम वदनम। मुनि का विमनायमान, विमनायमान का अर्थ है अन्य मनस्कता। उस मुनि का जब वह मुख देखते हैं जो कि अन्य मनस्क के समान प्रतीत होता है, जिस विमनायमान मन का न होना, मन का वहाँ उपस्थित न होना, इस अर्थ में। हरिद्रा द्रवक्षालित, हरिद्रा का अर्थ है हल्दी, हल्दी के द्रव अर्थात रस यानी हल्दी के घोल से क्षालितमिव वदनम, मानो कि उनका मुख जो है हल्दी से धुला हुआ हो, हल्दी से साफ किया गया हो। अर्थात यह कहना चाह रहे हैं कि ब्रह्मचारी गुरु का जो मुख था वह पीला पड़ गया था, क्योंकि उस संपूर्ण दुराचार में वृत्तांत को याद करने से उनका संपूर्ण शरीर की जो अवस्था हो गई थी, उस अवस्था को इस अनुच्छेद के माध्यम से प्रकट किया जा रहा है कि मुनि का जो संपूर्ण शरीर है, उनकी जो अवस्था है वही प्रकट कर रही है कि उस समय यवन दुराचार किस प्रकार के रहे हैं।
निपतद्वारि बिंदुनी, गिरते हुए निपत अर्थात गिरते हुए वारी बिंदुनी नयने, उनके नेत्रों से वारी बिंदुनी, वारी अर्थात जल, जल के बिंदुए लगातार बूंदे उनके नयनों से गिर रहे थे। अंचित रोम कंचुकम शरीरम, उनका शरीर कैसा था, रोम जो उनके शरीर में रोए थे वे अंचित थी यानी जागृत थी। कंपमान मधुरम, उनके अधर उनके होठ कांप रहे थे। भज्जमानम च स्वरम, उनका स्वर जो है वह भर्जमान था अर्थात भरभरित हो रहा था। अवागच्छत, इन संपूर्ण अवस्था को देख करके। सकल अनर्थमय, यह संपूर्ण वृत्तांत कैसा है, संपूर्ण वृत्तांत अनर्थमय है। सकल वंचनामय, सभी वंचनाओं से प्रलंबनों से घिरा हुआ है। सकल पापमय, संपूर्ण पापों से परिलसित है। सकल उपद्रवमयश्च अयं वृत्तांत, यह वृत्तांत सभी उपद्रवों से, सभी आतंक से भरी हुई घटनाओं से भरा हुआ है। इति इस प्रकार जानकर अतएव इसी वजह से तत्स्मरण मात्रेणापि उसके स्मरण से भी विद्यत एष हृदय, इनका हृदय जो है वह खिद्यते अर्थात भिद्यते, टूट रहा है, पिघल रहा है। तन न अहम एनम निरर्थकम जिग्लापयिष्यामि, मैं उनको बेवजह ही अधिक हर्षक्षय नहीं कराऊंगा अर्थात दुखी नहीं करूंगा, न चिखेदयिष्यामि, परेशान नहीं करूंगा। इस प्रकार सोच करके आइए इस परिच्छेद में, इस पैराग्राफ में, इस अनुच्छेद में जो विशेष शब्द है उनको समझते हैं। हरिद्रा द्रवक्षालितम, हरिद्रा याः द्रवः रसः हरिद्राद्रवः और तेन शालितम हरिद्राद्रवक्षालितम। निपतद्वारि बिंदुनि, वारिणां बिंदवः वारि बिंदवः, निपतन्तः वारि बिंदवः याभ्यां ते निपतवारि बिंदुनः। अंचित रोम कंचुकम, रोमाणां कंचुकाः अंचित रोम कंचुकाः, रोमाणां कंचुकाः रोमकंचुकाः अंचिताः रोमकंचुकाः यत्र तत् अंचित रोमकंचुकम बहुव्रीहि समासः पूर्वं तत्पुरुषः। विमनायमानं विगतं मनः यस्य स विमनः, विमन इव आचरति इत्यर्थे विमन शब्दात् क्यचि तदनु शानच् प्रत्यये कृते रूपसिद्धिरत्र भवति। अवागच्छत अव उपसर्गपूर्वकात् गम धातोर् लंग लकारे अयं शब्दः सिद्ध्यते। चिखेदयिष्यामि खिददन्ये धातु से णिच प्रत्यय और पुनः सन प्रत्यय करने पर चिखेदयिष्यामि यह रूप बनता है। सन प्रत्यय इच्छार्थक होता है, इच्छा के अर्थ में होता है। ग्लई हर्षक्षय धातु से पुगागम, पुनः णिच प्रत्यय और सन प्रत्यय के योग से जिग्लापयिष्यामि यह शब्द बनता है। इस प्रकार हमने देखा कि किस प्रकार इस संपूर्ण वृत्तांत को स्मरण करके ब्रह्मचारी गुरु का जो शरीर है वह विभिन्न अवस्था को प्राप्त हो जाता है और उसे योगीराज सर्वथा अनुभूत अनुभव कर सकते हैं। अस्तु, आगे हम अग्रिम सेशन में विचार करेंगे। धन्यवाद।